नमस्ते, आज आप सभी से बात करके बहुत संतोस हो रहा है, संतोसिज बात का कि दिल्ली से अन्न का जो एक-एक दाना भेजा गया, वो हर लाभार्थी की ठाली तक पहुँच रहा है, संतोसिज बात का कि पहले की सरकारों के समय, उत्तर प्रदेश में गरीब के अनाच्की जो लूट हो जाती थी, उसके लिए अब रबोर रास्ता नहीं बचा है, यूपी में जिस तरह प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्न योजना को लागू किया जा रहा है, वो नए उत्तर प्रदेश की पहचान को और मजबूत करती है, मुझे आपसे बात करकर के बहुत अच्छा लगा, और जिस हिम्मत के साथ आप बोल रहे थे, जिस विश्वास के साथ बोल रहे थे, और सच्चाई, आपके हर शब्द में सच्चाई निकलती थी, जिसे मुझे इतना संतोस मिला, आप लोगों के लिए काम करने के लाई, मेरा उत्सा आज बढ़ गया है, चलिए आप से बात करें के तो जितनी कम बाते करूं कम पड़ जाएगी, आईए आप कारकम के और चलते हैं, आज के इस कारकम में उपसीत, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री, योगी भी है, कर्म योगी भी है, ऐसे हमारे योगी आदित्यनाज जी, यूपी सरकार के हमारे सभी मंत्रीगांग, सांसद में मेरे सभी सहयोगी, सभी सांसद विधायक, मेयर, जीला पंचार दद्यक्ष और विशाल संग्या में, उत्तर प्रदेश के कोने कोने में, आज इकटे हुए मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, अगस्त का ये महना, भारत के इतिहास में, उसकी शुरुवात ही देखिये, एक प्रकार से उपलब्दियां लेकर के आई है, ऐसा लग रहा है कि भारत की विज़ाई की शुरुवात हो चुकी है, इसमें भी आज की ये पांच अगस्त, ये पांच अगस्त की तारीक बहुत विशेस बन गई है, बहुत महत्वपुर्ण बन गई है, इतिहास इसको सालों तक दर्ज करेगा, ये पांच अगस्ती ही है, जब दो साल पहले देश ने एक भारत, फ्रेष्ट भारत की भावना को और ससक्त किया था, करीब करीब सात दसक के बाद, दो साल पहले पांच अगस्त को ही, आर्टिकल तिन सो सत्तर को हटा कर, जम्मु कश्मीर के हर नागरिक को, हर अधिकार, हर सुविधा का, पूरा भागिदार बनाया गया था, यही पांच अगस्त है, जब पिछले साल कोटी-कोटी भारतियों ने सेंक्डो साल बाद, भव्य राम मंदिर के निर्माण की तरब पहला कदम रखा, आज उद्ध्य में तेजी से राम मंदिर का निर्माण हो रहा है, और आज पांच अगस्त की तारीक, फिर एक बार हम सभी के लिए उत्साव और उमंग लेकर आई है, आज ही ओलेंपिक के मैदान पर देश के युवाओं ने खोकी के अपने गवरों को फिर से सापित करने की तरब बड़ी छलांग लगाई है, करिब चार दसक के बार ये स्वननीम पल आई है, जो हो की हमारी राष्ट्य पहचान रही है, आज हमारी विवाओं ने उस गवरों को पुन हासिल करने की तरब बहुत बड़ा देश को तुफा दिया है, और ये भी सयोग है, कि आज ही यूपी के पंदरा करोड लोगों के लिए इतना फुन्य आयोजन हो रहा है, मेरे गरीब परिवार के भाईयों बहनों को, 80 करोड से ज़्यादा लोगों को, अनाज तो करीब करीब एक साल से ज़्यादा समय से मुफ्त में मिल रहा है, लेकिन मुझे उसमें सरीख हो करके, इस पुन्य कारकम में आकर के आप सब के दरसर करने का आज मुझे आउसर मिला है, भाईयों और बहनों, एक तरफ हमारा देश, हमारे युवा, भारत के लिए नई सिद्धियां प्राप्त कर रहे हैं, जीत का गोल के बाद गोल कर रहे हैं, तो वहीं देश में कुछ लोग ऐसे भी है, जो राज नितिक स्वार्त के में डूप करके ऐसी चीजे कर रहे हैं, लगता है सेल्फ गोल करने में जुटे हैं, देश क्या चाहता है, देश क्या हासिल कर रहा है, देश कैसे बदल रहा है, इसमें इनको कोई सरुकार नहीं ये लोग अपने स्वार्थ के लिए देश का समय और देश की भावना दोनों को आहत करने में जुटे हैं भारत की संसत का जन भावगनाओं की अभीवक्ति के पावन स्थान का ये लोग अपने राजनितीक स्वार्थ की वज़े से निरंतर अपमान कर रहे हैं आज पूरा देश मानवता पर आये सबसे बड़े संकर से सो साल में आया हुआ पहली बार आया हुआ इतने बड़े संकर से बहार निकलने के लिए जी जान से देश का हर नागरिक जूटा है प्रयास कर रहा है और ये लोग कैसे देश हित के काम को रोका जाए इसकी परधा में लगे हैं इस होड में जुटे हैं लेकिन साथियों ये महान देश इस देश की महान जनता ऐसी स्वार्त और देश हित विरोधी राजलीती का बंदग नहीं बन सकता ये लोग देश को देश के विकास को रोकने की कितनी भी कोशिश कर ले हैं ये देश इनसे रुकने वाला नहीं है वो संसत को रोकने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन एक से तीस करोड की जनता देश को रुकने न देने में लगे हुए है हर कठिनाई को चुनावती देते हुए देश हर मोर्चे पर तेजी से आगे बढ़ रहा है सिर्फ बीते कुछ हपतों के किर्तिमानी देखें और जरा देखिए जब देश नए किर्तिमान थापित कर रहा था और कुछ लोग दिल्ली में संसत को रोकने में लगे हुए थे हैं कुछ ही सब्तों में जो हमने किर्तिमान देखें तो भारतियों का सामर्त और सफलता चारों तरब नजर आता है अलम्पिक में अभुत्पुर्द्व प्रदर्शन को पुरा देश उत्सा पुर्वक देख रहा है भारत टीका करन के मामले में भी पचास करोड के पड़ाव के बिलकुल दरभाजे पर आकर के खड़ा हो गया है देखते ही देखते उसको भी पार कर जाएगा इस कोरोना कालखन में भी भारतियों का उद्यम नए प्रतिमान गट रहा है जुलाई में जी एस्टी का कलेक्शन हो या हमारा एक्सपोर्ड हो इन नई उचाई छू रहे हैं जुलाई में एक लाग सोला हजार करोड रुपिय का जी एस्टी कलेक्शन होना ये बताता है कि अर्थ ववस्ता गती पकड रही है वही आजादी के बाद पहली बार किसी एक महिने में भारत का एक्सपोर्ट डाई लाग करोड से भी जादा हो गया डाई लाग करोड से भी पार कर गया डाई लाग करोड रुपिय से पार होना आजादी के बाद पहली बार इस महिने में हुआ है क्रिशी निर्यात में हम दसकों बाद दुनिया के टॉप तैन देशों में सामिल हुए है भारत तक क्रिशी प्रदान देश कहा जाता है लेकिन दसकों बाद टॉप तैन में हमारा नाम आया है भारत का गवरव देश का पहला मेकिन इंडिया वाहन विमान वाहग पोत मेडिन इंडिया विमान वाहग पोत विक्रान समंदर में अपना ट्रायल शुरू कर चुका है हर चुनावती को चुनावती देते हुए भारत ने लद्दाख में दुनिया की सबसे उंची मोटरेबल रोड का निर्मान पुरा किया है हाली में भारत ने ए रूपी लॉंच किया है जो आने वाले समय में डिजीटल इंडिया को मजबूती देगा और वेलफेर स्क्रिम को बिलकुल टार्केटेड और परपज को परिपूर्ण करेगा साथियों जो लवग सिर्फ अपने पद के लिए परिशान है वो अब भारत को रोक नहीं सकते नया भारत पद नहीं पदग जीत करके दुनिया में च्छा रहा है नए भारत में आगे बढ़ने का मार्ग परिवार नहीं बलकि परिश्रम से तै होगा और इसलिए आज भारत का युवा कह रहा है भारत चल पड़ा है भारत का युवा चल पड़ा है साथियों इस कड़ी में योगी जी और उनकी सरकार ने जो आज का ये कारकम रखा है वो और भी महत्वण हो जाता है इस मुश्किल समय में एक भी गरीब ऐसा नहो जिसके घर में राशन नहो ये सुनिचित करना बहुत जरूरी है साथियों सो साल का ये सबसे बड़ा संकट सिर्ब महामारी का ही नहीं है बलके इसने कई मोर्चों पर देश और दुनिया की अर्बों की आबादी को पूरी मानमजात को अपनी चपेट में लिया है और वो एक सबसे बड़ी चुनोतियां पैदा की है अतीत में हमने अनुभव किया है कि जब देश पर पहले इस तरह का बड़ा संकट आता था तो देश की तमाम व्यवस्ताएं बुरी तरह से चर्मरा जाती थी हील जाती थी लोगां का विश्वास भी डिक जाता था लेकिन आज भारत भारत का प्रत्येक नागरिक पूरी ताकत से इस महामारी का मुखाबला कर रहा है मेडिकल सेवाओं से जुड़ा इंफरस्ट्रक्चर हो दुनिया केस का सबसे बड़ा मुप्त टिका करना अभियान हो या फिर भारत वासियों को भुख मरी से बचाने का सबसे बड़ा अभियान हो लाखों करोड रुपिये के ये कारकम आज भारत सफलता के साथ आगे बढ़ा रहा है महा मारी के इस संकट के बीश भारत ने बड़ी संख्या में रोजगार निर्मान करने वाले लोग और बड़े बड़े मेगा इंफरस्टर प्रोजेस को भी रुकने नहीं दिया मुझे खुशी है कि यूपी और यूपी के लोगों ने देश के सामर्थ को बढ़ाने के लिए कंदे से कंधा मिला करके काम किया यूपी में चल रहे हाइवे एक्सप्रेस वे और डेडिकेटेड फ्रेट कोरिडोर और डिफेंस कोरिडोर जैसे प्रोजेक्ट जिस गती से आगे बढ़ रहे हैं यह उसका जीता जाकता उधारण है साथियों इतने संकट के बावजुद आज देश राशन से लेकर के दूसरे खाने पिने के सामान की किमतों को पूरी दुनिया में तुफान मचा हुआ है ऐसे में हमें मालूम है छोटी सी भी जादा बाड़ भी आ जाए तो दूद और सब्जी के भाव भी कितने बढ़ जाते है थोड़ी भी असुविदा होए तो महंगाई कितनी बढ़ जाती है हमारे सामने भी बड़ी चुनोती है लेकिन मैं मेरे गरीब मद्यमबर के भाव भ्यानों को विश्वाद दिलाता हूँ हम पूरी कोशिस कर रहे हैं ताकि इसको नियंत्रण में हम रख पाएं और ये भी आप सब के सयोग से संब्भव होने वाला है कोरोना काल में भी खेती और इससे जुड़े कामों को रुकने नहीं दिया गया उन्हें पूरी सतर्ता के साथ जारी रखा गया किसानों को बीच से लेकर खात तक और फिर उपज बेचने तक समस्याएं ना हो इसके लिए उचित प्रबंद किये गए परनाम यह हुआ कि हमारे किसानों ने रिकार्ड उत्पादन किया और सरकार ने भी MSP पर खरीद के लिए खरिदने के नए रिकार्ड स्थापित किये हैं और हमारे योगीजी की सरकार ने तो बीते चार सालों में MSP पर खरिद में हर साल नए नए रेकॉर्ड बनाए हैं। यूपी में इस साल गेहूं और धान की खरीदी में पिछले वर्ष की तुलना में लगबग दो गुनी संख्या में किसानों को MSP का लाब पहुचा है। यूपी के तेरा लाग से अधिक किसान परिवारों को उनकी उपज का लगबग 24,000 करोड रुपिये सीधे उनके बैंक एकाउंट में पहुंचाया गया है। साथ केंद्र और उत्रप्रदेश की डबल इंजीन सरकार सामान्य जन की सुविधा और ससक्तिकरण के लिए निरंतर प्रयास रत है। कोरोना कालखन के बावजूत गरीबों को सुविधाएं देने का अभियान मंद नहीं पड़ा। यूपी में अभी तक 17 लाख चे अधिक ग्रामिण और शहरी गरीब परिवारों को अपने पक्के घर स्विकृत हो चुके हैं। लाखों गरीब परिवारों को घर में ही सौचालाई की सुविधा मिली हैं। लगबग देड़ करोड गरीब परिवारों को उजवला के तहत मुप्त गैस कनेक्शन और लाखों परिवारों को बिजली कनेक्शन दिये गए हैं। हर गर जल पहुँचाने का मिशन भी यूपी में तेज गती से आगे बढ़ रहा है। बीते दो सालों के बीतर यूपी में 27 लाख ग्रामिन परिवारों तक पाइप से पानी पहुचाये जा चुका है। भाईयों और भहनों, डबल इंजीन की सरकार ने ये सुनिचित किया है कि गरीबों, दलीतों, पिछडों, आदिवास्यों के लिए बनी योजना ये जमीन पर तेजी से लागू हो। पी-म स्वनिदी योजना भी इसका एक बड़ा उदारन है। कोरोना से बनी परिस्तितियों में, इस कोरोना कारण जो परिस्तितिया बनी, रेडी पट्री ठेला लगाने वाले बहन भाईयों की, आजी भी काँ फिर से पट्री पर आये, इसके लिए उनको बैंकों से गया है। बहुत कम समय में ही इस योजना के तहट यूपी के लगभग दस लाख साथियों को इसका लाब देने की प्रक्रिया शुरू हुई है। साथियों, बीते दसकों में उत्तर प्रदेश की हमेशा क्या पहचान बनी, क्या उल्लेख होता था उत्तर प्रदेश का आपको याद होगा। उत्तर प्रदेश को हमेशा राजनीती के चसमे से देखा गया। यूपी देश के विकास में भी अग्रिम भुमी का निभा सकता है, इसकी चर्चा तक ही नहीं होने दी गई। दिल्ली के सिहाचन का रहाता यूपी से होकर गुजरता है, इसका सपना देखने वाले तो बहुत लोग आए और गए। लेकिन ऐसे लोगों ने कभी ये याद नहीं रखा कि बारत की सम्रुद्धी का रास्ता भी यूपी से होकर ही गुजरता है। इन लोगों ने उत्तरपदेश को सिरफ राजनीति का ही केंद्र बनाए रखा। किसी ने वंसवाद के लिए, किसी ने अपने परिवार के लिए, किसी ने अपने राजनीति स्वार्थ के लिए यूपी को सरफ इस्तेमाल किया गया। इन लोगों की संकिर्ण राजलिती में भारत के इतने बड़े राज्य को भारत की आर्थिक प्रगति से जोड़ा ही नहीं गया। हाँ, कुछ लोग जरूर समर्द हुए, कुछ परिवार जरूर आगे बढ़े, इन लोगों ने यूपी को नहीं, बलकि खुद को समर्द किया। मुझे खुशी है कि आज उत्तरप्रदेश ऐसे लोगों के कुछ चक्र से बहार निकल कर आगे बढ़ रहा है। डबल इंजिन की सरकार ने यूपी के सामर्थ को एक संकुचित नजर्य से देखने का तरीका बदल डाला है। यूपी भारत के ग्रोथ इंजिन का पावर हाउस बन सकता है, ये आत्म विश्वास बीते सालों में पैदा हुआ है। यूपी के इतिहास में पहली बार सामान ये युवाओं के सपनों की बात हो रही है। यूपी के इतिहात में पहली बार अपराधियों में भइका माहुल पैदा हुआ है यूपी के इतिहात में पहली बार गरीबों को सताने वालों कमजोर वरगों को डराने धमकाने और अवैद कबजा करने वालों के मन में डर पैदा हुआ है जिस व्यवस्ता को ब्रस्टाचार और भाई भतिजावाद की लत लग गई थी उसमें सार्थक बर्लाव की शुरुवात हुई है आज यूपी में ये सुनिशित किया या रहा है कि जनता के हिस्चे का एक एक पैसा सीधे जनता के खातों में पहुँचे जनता को लाब हो आज यूपी निवेश का केंदर बन रहा है बड़ी-बड़ी कमपनियों आज यूपी आने के लिए लालाईत हो रही हैं यूपी में इंफ्रास्ट्रक्चर के मेगा प्रोजेक्स बन रहे हैं, इंडस्ट्रियल कोरिडोर बन रहे हैं, रोजगार के नए आउसर तयार हो रहे हैं, भाईयों और भहनों, उत्तर प्रदेश यहां के परिश्रमी लोग, आत्मंदिर भर भारत, एक बैबवशाली भारत क निर्मान का बहुत बड़ा आधार है, आज हम आजादी के 75 वर्स का पर्व मना रहे हैं, आजादी का अमुरुत महोत्सों मना रहे हैं, ये महोत्सों सिर्फ आजादी का उत्सों भरी नहीं हैं, बल्कि ये आने वाले 25 वर्सों के लिए बड़े लक्ष, बड़े संकल्पों काउसर है इन संकल्पों में उत्तर प्रदेश की बहुत बड़ी भागीदारी है, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, बीते दसकों में उत्तर प्रदेश जो हासिल नहीं कर पाया, अब उसे हासिल करने की बारी आई है, ये दसक एक तरह से उत्तर प्रदेश के पिछले साथ दसकों में जो कमी रह गई उसकी भरपाई करने का दसक है, ये काम यूपी के सामन्य युवाओं, हमारी बेटियां, गरीब, दलीद, बंचीद, पिछड़ों की परियाप्त भागीदारी और उनको बहतर आउसर दिये बगर नहीं हो सकता, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास, इसी मंत्र के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं। बीते समय में शिक्षा से जुड़े दो बड़े फैसले ऐसे हैं, जिसका उत्रपदेश बहुत बड़ा लाभारती होने वाला है। पहला फैसला, इंजीनियरिंग की पढ़ाई से जुड़ा है। इंजीनियरिंग और टेक्निकल एजुकेशन चे जुड़ी पढ़ाई से, यूपी के गाव और गरीब की संतान, बहुत हद तक भासा की समस्चा के कारण, बंचित रह जाता था। अब इस बाद्देता को खत्म कर दिया गया है। हिंदी सहीत अनेग भारतिय भाषाओं में इंजीनियरिंग और टेक्निकल एजुकेशन की बढ़ाई शुरू हो रही है। आदुनिक टेक्नलोजी का उप्योग करते हुए बेस्ट कोर्स स्रेष्ट पाथ्यक्रम तयार किया गया है। देश के अनेग राज्यों के समस्थानों ने ये सुविदा लागू करनी शुरू कर दिया है। भाई और बैनों एक और हम फैसला है मेडिकल सिख्षा से जुड़ा। मेडिकल सिख्षा में अखिल भारतिय कोटे से OBC को पिछणों को आरक्षन के दायरे से बहार रखा गया था। इस थिती को बदलते हुए हाल में हमारी सरकार ने इसमें OBC को 27 प्रतिशत आरक्षन दिया है। यही नहीं सामान्य वर्ग के गरिब परिवारों के बच्चों के लिए भी जो 10 प्रतिशत आरक्षन हैं उसको भी इसी सेशन से लागू किया गया है। इस फैसले से मेडिकल प्रोफेशन में जो डॉक्टर बनना चाहते हैं उस छेत्र में एक बड़े टैलेंट पुल को आउसर मिलेगा और समाज के हर वर्ग को आगे बढ़ने के लिए बहतर करने के लिए प्रत्सान मिलेगा। गरीब के बच्चे को डॉक्टर बनने का रास्ता खुलेगा। भागी और बैनों हेल सेक्टर में भी बीते सालों में उत्तर प्रदेश में अभुत्पुर्व काम हुआ है। कल्पना कीजिए चार-पांच साल पहले अगर कोरोना जैसी वेस्विक महामारी आती तो यूपी की क्या स्थिती होती। तब तो सामान्य, सर्दी, बुखार, हैजा जैसी बिमारियों तक जीवन के लिए संकट बन जाती थी। आज उत्तर प्रदेश कोरोना टिका करण के मामले में करीब करीज सवा पांच करोड के पड़ाओ पर पहुंचने वाला पहला राज्य बन रहा है। वो भी तब जब राजनितिक विरोध मात्र के लिए मेड इन इंडिया वैक्षिन को लेकर कुछ लोगों द्वारा ब्रह्म फेलाया गया, जूट प्रचारित किया गया। लेकिन यूपी की समझदार जनता ने हर ब्रह्म हर जूट को नकार दिया। मुझे विश्वास हैं कि उत्तरपदेश सब को वैक्षिन, मुप्त वैक्षिन अभ्यान को और तेज गती से आगे बढ़ाएगा। और मास दोगज की दूरी के नियमों में डिल नहीं आने जेगा। एक बार फिर से पी एम गरीब कल्यान अन्य योजना के सभी लाभार्तियों को मैं बहुत बहुत शुप कामनाय देता हूँ और आने वाला समय तो त्योहारों का समय है दिवाली तक त्योहार ही त्योहार आ रहे हैं और इसलिए हमने तय किया है कि इन त्योहारों में हमारे किसी गरीब परिवार को तकलीब न हो इसलिए दिवाली तक ये मुप्त राशन देने का चालू रहेगा। मैं फिर एक बार आप सबको आने वाले सभी त्योहारों के लिए बहुत-बहुत छुप कामनाई देता हूँ, आप स्वस्त रहे, आपका परिवार स्वस्त रहे, बहुत-बहुत धन्यवाद.